किसी ने क्या खूब कहा है खुद को परिपूर्ण बता कर सीखना छोड़ना मुर्खता है लेकिन खुद को अज्यानी मानकर सीखते रहना बुद्धिमानी है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम प्रेम प्रिकास पांडे है आज अपने चैनल पर एक नई बेहतरीन मोटीवेशनल स्टोरी लेकर के आया हूँ आज की स्टोरी के जरिये हम जानेंगे कि जीवन परियंत सीखना चाहिए जिसका लाव आपको मरने के बाद भी मिलता रहता है तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए और सुनते है या बेहतरीन श्टोरी एक सेठ बस से उतरे उनके पास कुछ सामान था आज पास लजर दोड़ाई तो उन्हें एक बज़दूर दिखाई दिया सेठ ने आवाज देकर उसे बुला कर कहा अमुक अस्थान तक इस सामान को ले जाने के लिए कितने पैसे लोगे आपकी मर्जी जो देना हो दे दे लेकिन मेरी सर्थ है कि जब मैं सामान लेकर चलूं तो रास्ते में या तो मेरी सुनना या आप सुनाना सेठ ने डाट कर उसे भगा दिया और किसी अन्य मजदूर को देखने लगे लेकिन आज वैसा ही हुआ जैसे राम बन गमन के समय गंगा के किनारे केवल केवट की ही नाव थी मजदूरी में सेठ ने उसी मजदूर को बुलाया मजदूर दोड़ कर आया और बोला मेरी सर्थ आपको मंजूर है सेठ ने स्वार्थ के कारण कहा हा कर दिया सेठ का मकान लगबख 500 मीटर की दूरी पर था मजदूर समान उठा कर सेठ के साथ चल दिया और बोला सेठ जी आप कुछ सुनाओंगे या मैं सुनाओं शेठ ने कह दिया कि तू ही सुना मजदूर ने खुस हो कर कहा जो कुछ मैं बोलू उसे ध्यान से सुनाओं यह कहते हुए मजदूर पूरे रास्ते बोलता गया और दोनों मकान तक पहुझ गए मजदूर ने बरामदे में सामान रख दिया सेट ने जो पैसे दिये ले लिये और सेट से बोला सेट जी मेरी बात आपने ध्यान से सुनी या नहीं सेट ने कहा मैंने तेरी बात नहीं सुनी मुझे तो अपना काम लिकालना था मजदूर बोला सेट जी आपने जीवन की बहुत बड़ी गल्ती करती, कल ठीक साथ बजे आपकी मौत होने वाली है सेट को गुस्सा आया और बोले तेरी पक्वास बहुत सुनगी, जा रहा है या तेरी पिटाई करो मजदूर बोला मारो या छोड़ दो, कल साम को आपकी मौत होनी है, अब भी मेरी बात ध्यान से सुन लो अब सेट थोड़ा गंभीर हुआ और बोला सभी को मरना है अगर मेरी मौत कल साम होनी है तो होगी, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ मजदूर बोला तब ही तो कह रहा हूँ, कि अब भी मेरी बात ध्यान से सुन लो, सेट बोला सुना, ध्यान से दे कर सुनूँगा मरने के बाद आप उपर जाओगी तो आप से उचा जाएगा कि हे मनुष पहले पाप का फल फोगीगा या पोड़ का, क्योंकि मनुष अपने जीवन में पाप और पोड़ दोनों ही करता है तो आप कह देना कि पाप का फल भुगतने को तयार हूँ, लेकिन पोड़ का फल आखों से देखना चाहता है इतना कहकर मजदूर चला गया, दूसरे दिन ठीक साथ बज़े सेठ की मौत हो गई, सेठ उपर पहुचा तो यम्राज ने मजदूर द्वारा बताया गया प्रस्न कर दिया कि पहले पाप का फल भुगना चाहता है कि पूण का, सेठ ने कहा पाप का फल भुदकने को तयार हूँ, लेकिन जो भी जीवन में मैंने पूण किया हो, उसका फल आखों से देखना चाहता हूँ यम्राज बोले हमारे यहां ऐसी कोई यवस्था नहीं, यहां तो दोनों के फल भुक्तवाए जाते हैं, सेठ ने कहा कि फिर मुझसे क्यों पूछा, तो उसे उचा कर पूरा करो, धर्ती पर तो अन्याय होता देखा है, पर यहां पर भी अन्याय है यम्राज ने सोचा, बात तो यह सही कह रहा है, इससे पूछ कर बड़े गुरे फसे, और मेरे पास कोई ऐसी पावर ही नहीं है, जिससे कि इस जीव की इच्छा पूरी हो जाए, विबस होकर यम्राज उस सेठ को ब्रह्माजी के पास ले गए, और पूरी बात बता दी, ब् ब्रह्माजी भी विबस होकर यम्राज और सेठ को साथ लेकर भगवान के पास पहुचे, और समस्या बताई, भगवान ने अम्राज और ब्रह्माज से कहा, जाए, अपना अपना काम, देखिए, दोनों चले गए, भगवान ने सेठ से कहा, अब बोलो, तुम क्या कहना चाह भगवान बोले, धन है वो सद्गुरू, उस मजदूर को उन्होंने बोला, जो तेरे अंतिम समय में भी तेरा कल्यान कर गया, अरे मुर्ख, उसके बताई उपाय के कारण, तु मेरे सामने खड़ा है, अपनी आखों से, इससे और बड़ा पोने का फल क्या देखना चाहता ह इसलिए बचपन से दोस्तों हमको सिखाया जाता है कि गुरुजनों की बात ध्यान से सुननी चाहिए, अच्छी बातें ध्यान से समझनी चाहिए, पता नहीं कौन सी बात जीवन में कब काम आ जाये, कहते हैं न कि जीवन भर आदमी को सीखना चाहिए, सीखते रहना चाहिए, अच्छी बातों को ग्रहन करते रहना चाहिए, छोड़ना चाहिए, नहीं चाहिए, क्योंकि सद्गुरु हूँ या माता पिता हूँ, सभी की अच्छी बातें सुनने और ग्रहन करते रहना इसके लिए प्रद्दिन सुबह साड़े पांच बजे एक नई कहानी एक नई उमंग से करें दिन की सुरुआत तब तक के लिए छोटों से मिले प्यार और बड़ों से मिले आसिरवाद और भगवान के सहारे के साथ यही कहूंगा कि काम तो सभी करते हैं पर काम करो कुछ ऐस साकी उदाहर पच्जाए छोटी सी स्टोरी आपको अच्छी लगी लाइक कर दीजिए सेर कीजिए अपने स्मित्रों में भी और कमेंट जरू कर यह और चैनल को भी तक सबस्क्राइब नहीं किया सबस्क्राइब कर दीजिए और नई-दिन मोटीवेसिनल स्टोरी पाने के लिए प्रेस बेल आइकर